सभी लोगों का स्वागत है। चलिए देखते हैं मार्केट कैसा बिहेव कर सकता है सेकंड हाफ में। अभी बजे दस बज के सैंतीस मिनट और यहाँ पे टोटली अगर देखा जाए ऑप्शन चेन में और निफ्टी के चार्ट पे तो एक प्योरली नेगेटिव यहाँ पे एक गैप डाउन ओपनिंग हुई और गैप डाउन के बाद कंटिन्यूसली सेलिंग चल रही है। तो एक कह सकते हैं एक एग्रेसिव टाइप की यहाँ पे सेलिंग हो रही है। आप देख रहे हो अभी जो लो बना है निफ्टी का वो ऑलमोस्ट यहाँ पे 16,570 के आसपास का लो बन चुका है। और बैंक निफ्टी की बात करें तो बैंक निफ्टी ने भी एक बड़ी गैप डाउन ओपनिंग दिखाई और उसके बाद आप यहाँ पे मैं एक बार इसको रिफ्रेश करता हूँ तो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा ये बैंक निफ्टी जाते हैं हम और यहाँ पे आपको क्लियरली ये देखने को मिलेगा कि यहाँ पे भी जो लो बन चुका है वो करीब आपका चौंतीस हज़ार दो सौ पैंतीस का लो बन चुका है। अब आपको यहाँ पे क्या करना चाहिए सेकंड हाफ में उसको हम समझने की कोशिश करते हैं। देखो एज़ पर द जो प्राइस एक्शन बन रहा है वो टोटली यहाँ पे नेगेटिव बन रहा है। यहाँ पे तो कोई भी उछाल आता है तो वहाँ पे आपको बिकवाली का ही प्लान करना चाहिए क्योंकि स्टिल मार्केट लुक्स नेगेटिव और एग्रेसिवली नेगेटिव लग रहा है। तो मे बी आज बैंक निफ्टी अराउंड 1500-1600 पॉइंट तक या चौंतीस हज़ार के लेवल को टेस्ट कर सकता है। तो यहाँ पे ये चीज़ आप क्लियरली समझ लीजिए। अगर यहाँ पे हम ऑप्शन चेन को देखते हैं तो यहाँ पे आपको क्लियरली समझ में आएगा कि अराउंड आपको चौंतीस हज़ार पाँच सौ की जो कॉल है वहाँ पे सेवन पॉइंट सिक्स लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है, यानी नीचे की साइड जो ओपन इंटरेस्ट है वो काफ़ी तेज़ी एग्रेसिवली बढ़ के आया है। पुट साइड की बात करें तो पुट साइड पे एट पॉइंट सिक्स लाख का ओपन इंटरेस्ट चौंतीस पाँच सौ के पे ट्रेड कर रहा है। इसका मतलब क्या है कि हम चौंतीस हज़ार पाँच सौ के नीचे ट्रेड कर रहे हैं फ़िलहाल और यहाँ पे ये जो पुट राइटर्स हैं ये अपनी पोजीशन को फिर हल्का कर सकते हैं, जिसकी वजह से मार्केट और नीचे जा सकता है। चौंतीस हज़ार पे काफ़ी अच्छा सपोर्ट दिख रहा है, ट्वेल्व पॉइंट सिक्स लाख का ओपन इंटरेस्ट पुट साइड पे दिख रहा है, तो चौंतीस हज़ार पे नज़र रखो। यहाँ पे हो सकता है बैंक निफ्टी होल्ड कर जाए आज के दिन के लिए। वहीं बात कर लेते हैं अगर निफ्टी की, तो निफ्टी में आप देखोगे सोलह हज़ार पाँच सौ पे भी एट पॉइंट टू लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है कॉल साइड पे, सोलह हज़ार छः सौ पे ट्वेल्व पॉइंट फाइव लाख का ओपन इंटरेस्ट खड़ा हुआ है कॉल साइड पे, और पुट साइड पे ट्वेंटी टू लाख का ओपन इंटरेस्ट दिख रहा है। यानी सोलह हज़ार छः सौ के नीचे अगर ये कंटिन्यूसली ट्रेड करना स्टार्ट करता है तो मार्केट के लिए और ज़्यादा प्रॉब्लम बढ़ सकती है और फिर ये सोलह हज़ार पाँच सौ को भी टेस्ट कर सकता है आज के दिन में। इस चीज़ पे आप नज़र रख लो। बाकी ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा कुछ बता नहीं सकता आज मैं, क्योंकि आज हम ऑलरेडी गैप डाउन खुले हैं और गैप डाउन खुलने के बाद हम कंटिन्यूसली सेलिंग प्रेशर में रहे हैं। तो फिर यहाँ पे आप समझ लीजिए कि आपको हर एक उछाल में बिकवाली का प्रेशर देखने को मिलेगा। जब तक ये इंट्राडे में सोलह हज़ार सात सौ के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट नहीं करता निफ्टी और बैंक निफ्टी आपका अराउंड चौंतीस हज़ार सात सौ के ऊपर ट्रेड करना स्टार्ट नहीं करता, तब तक आप ये समझ लीजिए यहाँ पे सेलिंग प्रेशर बना रहेगा, जो कि मार्केट के लिए नेगेटिव है।
तो फिलहाल यहाँ पे क्लियरली मार्केट यहाँ पे नेगेटिव दिख रहा है। सेकंड हाफ का ऐसा मेरा कोई व्यू नहीं है। आप यहाँ पे ये कर सकते हो कि एक सेलिंग पर अगर कोई भी बाउंस मिलता है तो आप स्टॉप लॉस लगा के आप ट्रेड कर सकते हो। नेगेटिव साइड पे बाउंस बैक कहाँ तक का आना चाहिए, अराउंड सोलह हज़ार छः सौ सत्तर अस्सी के लेवल तक का बाउंस बैक अगर आता है तो आप शॉर्ट कर सकते हो यहाँ पे, बट स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस लगा के करिएगा क्योंकि मार्केट वॉलेटाइल हो सकता है। तो आई होप दोस्तों ये पर्टिकुलर डाटा आपको समझ में आ गया होगा। दोस्तों फिलहाल इस वीडियो में इतना ही है। आई होप ये वीडियो आपको पसंद आएगा। वीडियो पसंद आता है तो लाइक और शेयर ज़रूर करिएगा और चैनल को जो सब्सक्राइब कर लीजिए क्योंकि मैं सुधीर लेके आता रहूँगा हर दिन आपके लिए नए नए वीडियो। इसी के साथ शुक्रिया दोस्तों, जय हिंद।